नमस्कार, हमारी न्याय ववस्था ने एक समय मुंबई हमले के आतंकी याकूब मेनन की फांसिक पी सुनवाई के लिए बड़ा दिल दिखाया था देर राज सुप्रीम कोट ने सुनवाई की लगप पूरी राज सुनवाई चलती रही और अंक ने फैसला आया ये बात अलग है कि याकूब मेनन की फांसि पर रोक की साजिस सफल नहीं हुई कोट फिक्सरों की लेकिन उसी धंका एक बड़ा दिल दिखाया है इलाहवाद हाई कोट ने होली की पुर्व संध्या पर एक बड़ा फैसला आया है आप यूँ भी मान सकते हैं कि क्या हाई कोट ने कहा है कि बुरा ना मानो होली है क्योंकि हाई कोट ने जो आदेश दिये हैं उसके मुताबिक जिसे कानून के मुताबिक दंगाई माना जा रहा है जिसे उत्तर प्रदेश सरकार ने माना फ्रेक्ट के आधार पे, CCTV कैमरे के आधार पे, वीडियो जो आए हैं उसके आधार पे, ओडियो भार्शनवाजी के आधार पे कि कुछ लोग प्रदेश में दंगा करवाना चाहते थे कुछ लोग CAA के नाम पर हिंदू मुस्लिम दंगा करवाए और जिसके कारण उत्तर प्रदेश में करोलों की प्रपटी नश्ट हुई उसी मामले में योगी सरकार ने 88 लाख रुपे की रिकवरी के लिए 57 लोगों का जो को जो नाम जद किया था उसमें संताबन लोगों की लखनों की अलग अलग जग चौक चड़ाओं पर पोस्टर लगे थी ठीक उसी तरह से जैसे अपराधियों की पोस्टर लगाई जाती है इनकी पहचान के लिए इनके ओपर आदेश था कि इनसे रिकवरी की जरूरत है क्योंकि योगी सरकार सुप्रिम कोट के उस आदेश का पालन कर रही थी जिसके मुताबिक यदि कोई दंगा फसाद करता है सारवजनिक संपत्ति को नश्ट करता है किसी हर्ताल के नाम पर किसी प्रोटेस्ट के नाम पर पब्लिक प्रोपट्टी नश्ट करता है तो उससे उसकी वसूली कराई जाएगी सुप्रिम कोट के उसी आदेश के मुताविक योगी सरकार ने दंगाईों से वसूली का एक नया उदाहरन पेश किया था ये कानून तो है लेकिन कोई सरकार इतनी हिम्मत कभी जुटा नहीं पाई आज तक जो योगी सरकार ने जुटाया था और इस मामले में प्रदेश के कई नामचीन लोगों के नाम थे जिसमें कॉंग्रेस पार्टी की नेता रही सदर जाफर हैं उन्हें समाजिक कारेकरता बताया जारा मीडिया के एक वर्ग के द्वारा कॉंग्रेस की वो नित्री हैं ऐसार दारो दारा पूरी हैं जो विरादरी में बड़ा नाम है इनका ऐसे ही कुछ लोग हैं कुछ इमाम हैं जिनके वारे में कहा जाता है कि मस्जिद से इन्होंने बहुत भरकाव भाशन दिये जिसके कारण दंगा फसाद हुई उत्तरप्रदेश सरकार चाहती थी कि इस मामले में सुनवाई इस मामले में कादेश कोट जारी करती है जैसे कुरकी कादेश कोट जारी करती है लेकिन अब की बार नामचीन लोग थे तो इलहाबाद हाई कोट के पास भी शायद दवाब रहा होगा तो माननीय न्याधीस ने एक आदेश दिया और माननीय न्याधीस उत्तरप्रदेश इलहाबाद कोट के जो मुख्ष नयादीस गोविंद माथूर हैं उनकी अदालत के तरफ से होले की पुर्व संध्या पर एक फैसला आया अदालत की छुट्टी चल रही थी होली की लेकिन चुकी मामला ऐसे ऐसे नामचीन लोगों का था इस तरह के इस सामाने दंगाई होते तो क्या अद लाग की संख्या में तो इलहाबाद हाई कोट में कई मैटर हैं इलहाबाद हाई कोट के अंदर में जितनी अदालते हैं उसके अंदर है तो क्या इतना वरा दिल अदालत आम आदमे के लिए दिखाती है जो दंगा में नामजद दंगाईयों के लिए जो दिखाया गया हाई हाईकोट ने बहुत बड़ी बड़ी बातें की है हाईकोट ने अपने आदेश में कहा है कि उन तमाम लोगों के समाजिक सम्मान का मसला है सारजनिक अस्तल पर बिना पूछे किसी के फोटो नहीं लगाया जा सकते हैं तो क्या मिलोड होली के पुरुसंध्या पर लोगों से कह है कि अब किसी से पूछा जाएगा कि आपका आपराद आपके उपर है क्या आपके उपर F.I.R. की जाए या नहीं की जाए क्या एक नई परंपरा इस जंग से शुरू होगी क्योंकि अदालत जब कभी भी मैंने अदालत की सुनवाई की कोट के और पढ़े तो हमेशा आम तोर पे जजज ये लिखते रहे हैं कि ये फैसला किसी फलाँ आपराद ही को सजा देने भरका नहीं है ये फैसला समाज को द गए हैं ताकि दंगाईों के साथ साथ दूसरे को भी ये मैसेज जाए कि इस तरह से भविस्त मेरी वो दंगा करते हैं तो उनके खिलाब कारवाई होगी ना सिर्क उनकी संपत्ति कुर्क होगी ना सिर्क उनसे वसूली की जाएगी बलकि चौक चड़ा है पर उनकी तस्वी जादा होता है और इसलिए उनके बातों के प्रभाव इस कदर होते हैं कि लोग सरक पे उतर जाते हैं और उनकी बातों के प्रभाव में ही लोग दंगा करते हैं यही दंगा का फर्मूला माना जाता रहा है अब तक यही कहती रही है कि जो प्रभावशाली लोग हैं और इस इसलिए देखे होंगे मुस्लिम प्रभावी तिलाका में कई मस्जिद के इमामों को उतारा गया आपको याद होगा एक बार जब इडन गार्डेन में भारत और स्रिलंका के बीच मैच हो रहा था उसमें भारतिय दर्शक हार की पीरा से जब बोटल फेकने लगी थी मैदान मे सचिन तेंदुलकर आउट हो गये थे सचिन तेंदुलकर कोई डन गार्डेन मैदान में उतारा गया इसलिए ताकि जो क्रोधित भीड है वो चुकि सचिन का सम्मान करती थी सचिन को उतरने की जुरत नहीं थी मैदान में सचिन को उतारा गया सचिन आउट हो चुके दिभा प्रभावशारी लोग हैं उनके शब्द के माइने होते हैं लेकिन ऐसे में जब कोई सदफ जाफर फंसती है ऐसे में जब कोई प्रभावशारी प्रभावशारी लोगों को मात की खात उटा रा सके ऐसे में जब वहां पता चला कि किस तरह से वहां एसीड बम बनाये गए थे और ऐसे में जब यह पता चला कि यह रातो रात की प्लान ही नहीं थी है ट्रकों में पैक होकर के पत्थर आये थे दिल्ली के बाहर से ऐसे में जब यह तमाम फैक्ट मिलते हैं तो क्या मिलोट इसे गंभीरता से नहीं लेते या पिर कुछ लोगों के ही सिसर्फ समाजिक सम्मान होते हैं क्या आम लोगों के समाजिक सम्मान नहीं होते हैं तो क्या आज के बाद से किसी ठानों में किसी के तसБीर नहीं लगाई जाएगी जगों पे तो ठान भी तो सरब्जनिक जगह है ऐएसे में फिर यह पर्चलन कि मुनादी क्यों पिटाए जाते हैं हाली में उत्तरप्रदेस के पुर्व मंत्री वर्तमान सांसाद बही आजम खान की खिलाप उत्तर प्रदेश में ही मुनाधी पिटवाय गए रामपूर में, उनके शहरों में मुनाधी पिटवाय गए, उनकी संपत्ति कुर्ग करने के आदेश दिये गए, यह अदालती फैसले हैं, और परमपरिक रूप से इस तरह के फैसले होते हैं, तो अदालतों क क्या इतना वक्त होता है कि जब प्रभावशारी लोगों पर कानूनी कारवाई होती है तो अदालत क्यों जगती है इस तरह से यह अहम सवाल है होली की पुर्व संध्या पर हाइकोट के इस आदेश के क्या माइने है क्या सिर्फ इसे होली के लिए किमान दिया जाए कि बुरा एक काईदेश से सोचिये तो एक मिसाल पेश कर दिया है और हाइकोट के आदेश लोवर कोट के लिए एक तरह से एक पैगाम होता है एक संदेश होता है सम्मिधां की कौपी की तरह होती है और ऐसे ही इसी धंके आदेश पर आदालतें आगे के फैसलें करती है ऐसे समय में जब यकाईक रवीबार को किसी मामलित को गंभीरता से लेते हुए छुट्टी के दिन एक तो होली की छुट्टी उपर से रवीबार हाई कोट बैठती है और होली के पुर्वसंध्या पर इस तरह के फैसले देती है एकाईक एक दिन की ओर्डर रेजर्व होने पर इसके बड केल करसना चाहती है एक लोगतांत्रिक विवस्था में लोग न्यायपालिका की बड़ी भूमिका होती है लेकिन एक लोगतांत्रिक विवस्था में सवाल पूछने का अधिकार न्याले से है उनके जज्जमेंट पर है कि क्या हमारे न्यायधीस इसे गंभीरता से नहीं ले हैं अर्बों के संपत्ति नस्ठ हुई है तो क्या इसके माइने नहीं है हाई कोट के ये आदेश भविस में कई सवाल खड़े करेंगे ये होली की पुर्व संध्या पर आखिर हमारी अदालतों को इस कदर मजबूरी क्यों हो जाती है उनके लिए जिनके उपर दंगा के हैं ये मामले बेहत गंफीर हैं वक्त होली का है लेकिन सवाल अहम है कि होली की पुर्व संध्या पर ऐसी मजबूरी हमारी अदालतों के लिए क्यों होती है बहुत-बहुत धन्यवाद बहुत-बहुत आभार्म